Hello friends, मैं Abhishek Joshi, electrical engineering Birla group of companies. दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे PT और CVT के डिफरेंस के बारे में, यानी कि Potential Transformer और capacitive voltage transformer के डिफरेंस के बारे में। हमारे एक व्यूअर ने कमेंट किया है कि क्या हम लोग CVT के जगह PT का यूज़ कर सकते हैं? क्या CVT और PT का काम पूरी तरीके से सेम ही है? अगर दोनों का ही काम वोल्टेज को रिड्यूस करना है तो क्यों हम PT के जगह CVT को यूज़ नहीं कर लेते या CVT के जगह PT को यूज़ नहीं कर लेते? और अगर दोनों का काम सेम ही है तो दो अलग-अलग डिवाइसेस हम लोग क्यों यूज़ करते हैं? तो इन सभी टॉपिक को आज हम लोग कवर करेंगे। आज का वीडियो देखने के बाद आप ये ईजिली समझ जाएंगे कि PT हम बेसिकली कहाँ यूज़ करते हैं, CVT लगाने की रिक्वायरमेंट Substation में क्यों पड़ती है, कौन सी रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए आपको PT के जगह CVT का सिलेक्शन ही करना पड़ेगा। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको शॉर्ट में बताता हूं कि PT का बेसिकली Substation में यूज़ क्या होता है। मुझे पता है आप सबको PT के बारे में पता है, पर जिन लोगों को नहीं मालूम है उन्हें यह पता होना बहुत ज़रूरी है। देखिए PT का मतलब होता है Potential Transformer, जो बेसिकली एक स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर ही होता है। देखिए जो सबस्टेशंस होते हैं वहाँ बहुत हाई वोल्टेज पर काम किया जाता है, जैसे कि 66 केवी के Substation होते हैं, 220 केवी के Substation होते हैं। तो बेसिकली ये सब बहुत हाई वोल्टेज पर वर्क किया जा रहा है। अब हमारी प्रॉब्लम ये है कि 66 केवी की बात करें या 220 केवी लेवल की बात करें, इतना हाई वोल्टेज कोई भी voltage measuring device easily measure नहीं कर सकता। आप कोई भी वोल्ट मीटर लगा दीजिए अपने Substation में, वो वोल्ट मीटर 220 केवी वोल्टेज को रीड नहीं कर पाएगा, क्योंकि उस पर्टिकुलर वोल्ट मीटर के लिए 220 केवी बहुत ही ज़्यादा हाई वोल्टेज लेवल है। तो इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए हमें एक ऐसे इक्विपमेंट की रिक्वायरमेंट है जो इतने हाई वोल्टेज को इस लेवल तक स्टेप डाउन कर सके कि मेरा जो वोल्टेज मेजरिंग डिवाइस है, जो वोल्ट मीटर है, वो उस वोल्टेज को इजीली मेजर भी कर सके और जो प्रोटेक्टिव डिवाइसेस होते हैं, जैसे जो रिलेस होते हैं, वो रिलेस भी अपनी ट्रिपिंग का जो ऑपरेशंस है, जो सेंसिंग की जो ऑपरेशंस है, उसको इजीली कैरिड आउट कर सके। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम लोग बेसिकली Potential Transformer का यूज़ करते हैं। Potential transformer का सीधा सा फंक्शन यही है कि वो हाई वोल्टेज को इस लेवल तक स्टेप डाउन कर देगा कि आपका मेजरिंग डिवाइस और आपका प्रोटेक्टिव डिवाइस दोनों ही अपना काम इजीली कर सके। यहाँ दोस्तों सवाल ये आता है कि यही काम तो CVT भी कर रहा है, जो capacitive voltage transformer है वो भी बेसिकली यही काम करता है कि वोल्टेज को इस लेवल तक स्टेप डाउन कर दे कि आपका मेजरिंग डिवाइस और आपका प्रोटेक्टिव डिवाइस दोनों ही उस वोल्टेज को यूज करके अपना अपना काम इजीली कर सके। तो क्या PT और CVT एक ही है? तो क्या हम लोग CVT के जगह PT लगा सकते हैं? ऐसी कौन सी रिक्वायरमेंट है जहां हमको CVT ही लगाना पड़ेगा? ये सारे क्वेश्चन इसीलिए अराइज होते हैं क्योंकि PT और CVT के बेसिक फंक्शन सेम ही है।
तो दोस्तों अब हम लोग बात करते हैं कि CVT PT से किस तरह अलग हो जाता है, ऐसी कौन सी नीड आती है जहां पर CVT और PT दोनों ही बिल्कुल डिफरेंट दिखाई देते हैं। देखिए, सबसे पहले तो आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि जो लो वोल्टेज Substation होते हैं वहां पर वोल्टेज मेजरमेंट के लिए, वोल्टेज को स्टेप डाउन करने के लिए आप हमेशा PT का ही यूज़ करते हैं। जैसे अगर 33 केवी का Substation है या 66 केवी के Substation है, वहां अगर आप जाएंगे तो नॉर्मली आपको पोटेंशियल ट्रांसफार्मर्स ही लगे मिलेंगे। पर जहां पर 100 केवी से अबव वोल्टेज लेवल पर काम किया जाता है, जैसे 132 केवी के Substation हो गए या 220 केवी के Substation हो गए, वहां पर आपको नॉर्मली CVT ही लगे मिलेंगे। तो सबसे पहले तो आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि CVT का जो प्रैक्टिकल एप्लीकेशन है ये नॉर्मली 100 केवी के अबव के जो वोल्टेज लेवल है वहीं से शुरू होता है। यहां दोस्तों आपके माइंड में सवाल आ सकता है कि हाई वोल्टेज के लिए हम लोग PT का यूज क्यों नहीं करते। अगर 220 केवी वोल्टेज लेवल, 400 केवी वोल्टेज लेवल, इतने हाई वोल्टेज लेवल की बात करें तो क्यों आप CVT को ही प्रीफर करते हैं। तो देखिए, वोल्टेज लेवल जैसे जैसे बढ़ता जाता है उसके हिसाब से ही आपके PT के लॉसेस भी बढ़ते जाते हैं और आपकी जो PT है वो अब उतनी एफिशिएंट नहीं रह जाती जितनी वो लो वोल्टेज पर एफिशिएंसी प्रोवाइड करती है। तो इसलिए जो हाई वोल्टेज के Substation होते हैं वहां पर हम लोग PT को प्रीफर नहीं करते, क्योंकि PT के लॉसेस बढ़ते जाते हैं जिसके वजह से उसकी एफिशिएंसी डाउन होती है और उसके ही हिसाब से उसकी कॉस्टिंग भी बढ़ती जाती है, क्योंकि वोल्टेज लेवल जैसे जैसे बढ़ेगा उस हिसाब से आपको इंसुलेशन भी उस PT में प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो कॉस्टिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, रिलायबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से और आपकी जो ऑपरेटिंग एफिशिएंसी है इनके पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखें तो हाई वोल्टेज के लिए CVT को ही प्रीफर किया जाता है। बट दोस्तों CVT आपको एक ऐसा अलग से फंक्शन भी प्रोवाइड करता है जो PT के टर्म्स में अगर हम लोग देखें तो कंप्लीटली एब्सेंट है। देखिए, जब भी हम लोग एक Substation से दूसरे Substation पावर को ट्रांसमिट करते हैं तो पावर ट्रांसमिशन जितना क्रूशियल होता है, दो Substation के बीच में कम्युनिकेशन स्टैब्लिश करना और कम्युनिकेशन कंटिन्यूसली सस्टेन रखना भी उतना ही क्रूशियल होता है। आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि जो हाई वोल्टेज Substation होते हैं, जैसे जो 220 केवी के Substation है, वहां पर दो Substation के बीच में कम्युनिकेशन भी किया जाता है और इस कम्युनिकेशन को करने के लिए CVT का ही यूज़ आपको करना पड़ता है। PT का यूज़ करके दो Substation के बीच में आप कम्युनिकेशन का जो फंक्शन है उसको परफॉर्म नहीं कर सकते। PT का काम तो सिर्फ वोल्टेज को स्टेप डाउन करना ही रहेगा, पर अगर आप CVT लगाते हैं तो CVT आपके वोल्टेज को स्टेप डाउन भी करके दे रहा है, जिससे आप मेजरिंग इक्विपमेंट और जो प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट है उनके फंक्शन इजीली कैरिड आउट कर सकें। इसके अलावा CVT आपको दो Substation के बीच में कम्युनिकेशन भी प्रोवाइड करके देता है, जो कि हाई वोल्टेज Substation के लिए बहुत ही क्रूशियल पार्ट होता है। दोस्तों जब भी हम लोग किसी Substation से पावर को ट्रांसमिट करते हैं तो पावर ट्रांसमिशन के साथ साथ हाई फ्रीक्वेंसी के जो सिग्नल्स होते हैं, जो कम्युनिकेशन सिग्नल्स होते हैं, उनको भी ट्रांसमिट किया जाता है। अब ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि जो पावर ट्रांसमिशन हो रहा है वो तो 50 हर्ट्ज पर हो रहा है, ये हम सबको पता है कि हमारा पूरा जो ट्रांसमिशन सिस्टम है ये सब कुछ 50 हर्ट्ज पर ही वर्क करता है। पर जिस कम्युनिकेशन सिग्नल को हम लोग ट्रांसमिट कर रहे हैं ये basically high frequency communication signals होते हैं, जिनके फ्रीक्वेंसी की जो रेंज है ये 3 किलोहर्ट्ज़ से 800 किलोहर्ट्ज़ के बीच में होती है। तो इतने हाई फ्रीक्वेंसी के जो सिग्नल हम लोग ट्रांसमिट करते हैं उसके लिए आपको CVT की रिक्वायरमेंट पड़ती है। दोस्तों CVT बेसिकली एक हाई पास फिल्टर होता है। इसका मतलब ये है कि CVT का काम होता है कि जो हाई फ्रीक्वेंसी की वेव्स है उसको वो ट्रांसमिट करता है आपके लोकल पावर स्टेशन में, जहां पर आप दो Substation के बीच का कम्युनिकेशन स्टैब्लिश करते हैं। इसीलिए बहुत सारे लोगों को ये भी सवाल होता है कि वेव ट्रैप और CVT के बीच का डिफरेंस क्या है। ये भी एक बहुत ही कॉमन कंफ्यूजन है जो लोगों को होता है। इस पर मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया है, इस वीडियो को आप देखिएगा। इस वीडियो को देखकर वेव ट्रैप और CVT के बीच का क्या डिफरेंस है ये आपको बिल्कुल पता होना चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस वीडियो को देखकर ये डाउट आपके माइंड से पूरी तरीके से क्लियर हो जाएगा। पर जहां तक इस वीडियो का हमारा सवाल था कि PT और CVT के बीच का क्या डिफरेंस है, तो बेसिक डिफरेंस तो ये है कि PT का काम सिर्फ वोल्टेज को स्टेप डाउन करना ही होता है, लेकिन जहां तक CVT की बात है, हाई वोल्टेज एप्लीकेशन में आपको CVT ही यूज करना पड़ेगा, क्योंकि वोल्टेज लेवल जैसे जैसे बढ़ेंगे आपका जो PT है उसके लॉसेस बढ़ेंगे, उसकी एफिशिएंसी कम हो जाएगी और उसकी कॉस्टिंग भी बढ़ेगी। तो प्रैक्टिकली PT को यूज करना रिलायबल नहीं रहेगा, इसीलिए भी आप CVT का यूज करते हैं हाई वोल्टेज Substation में। दूसरा रीजन ये है कि जब भी दो Substation के बीच में कम्युनिकेशन स्टैब्लिश करने की बात आती है, वहां पर PT का यूज आप बिल्कुल नहीं कर सकते। इस पर्पस को सॉल्व करने के लिए, कम्युनिकेशन स्टैब्लिश करने के लिए आपको capacitive voltage transformer ही यूज करना पड़ेगा। तो दोस्तों ये डिफरेंस होता है PT और CVT के बीच में। अगर आपकी रिक्वायरमेंट लो वोल्टेज एप्लीकेशन है और सिर्फ वोल्टेज को स्टेप डाउन करना ही आपका काम है तो उस केस में आप PT का यूज़ बिल्कुल कर सकते हैं। लेकिन 100 केवी से अबव के एप्लीकेशन में अगर आप काम कर रहे हैं, दो Substation के बीच में आपको कम्युनिकेशन भी स्टैब्लिश करना है, तो PT नहीं, आपको CVT ही यूज़ करना पड़ेगा। तो दोस्तों CVT क्यों यूज़ किया जाता है, CVT यूज़ करने के पीछे मेन रीज़न क्या होता है, ये अगर आपको पता चला हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। CVT और वेव ट्रैप के बीच का डिफरेंस का जो वीडियो है उसको ज़रूर देखिएगा। मैं आपसे मिलता हूं कल ऐसे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Good bye.